जै माता दी तो आपको डिफरेंट प्राब्लम से चुटकारा ही नहीं, अपीटू आने वाला एक सप्ता ही नहीं, अपीटू बावन सप्ता क्या जिन्दगी के जितने साल हैं, उनके आने वाली सभी बाधाओं और प्राब्लम से आपको मुक्ती पने जाकत मिलती हैं. तो यह जो नवरात्रे आ रहे हैं, इसका विशेश महत्व हैं, इसमें माता के आप माता के रिल्टेड जॉब होने से लेके, और जो नवरात्रे पे हम नवा दिन हैं, उसके जो रगुलर्ली उपाय हैं, उनको आप मेरे फेस्बूक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं. बात कते मीन राशी के बारे हैं, मीन राशी का स्वामी ये गुरू, शुब रतने पुखराज, शुब दाक्ष ये पांच मुखी रुदाक्ष, शुब दिशा है उत्तर पूरव की दिशा. इस सब्ता सितारे आपके साथ हैं, कारेशित में आपका पेजशिन अच्छा रहेगा, परन्तु वित्या मामलों में विविन प्रकारगी इबादों का सामना करना पर सकता है, धनकी बचत पर ध्यान देना है, विवाइक जीवन के लिए सब्ता सामना देने वाला है, चात्र आपके लिए अच्छा रहेगा, आपके लिए अच्छा रहेगा, सादू और पंडितों को भी वस्तदान करने से आपको रहात मिलेगी, कुछ रोगों की सेवा करें, शाम को खाने के पचात कुट्टे को रोटी देना, और सुबह की शुरूआत माता के च्रंसपर्स से करना, यदि ये उपाई इस राशी के दातर करते हैं, तो आने वाला साद की आरती करना, इस सप्ता यदि ये उपाई के साथ साथ आप ये भी करने करते हैं, तो आपके लिए आने वाला सप्ता एक अच्छा सप्ता साबित होगा, इनी शुपकामनों के साथ आने वाला सप्ता अभी सभी राशी के सभी जात्कों के लिए शुपकारी रहे, मता दुर्गा की किर्पा आपके उपर हमेशा बरस्ती रहे नमस्कार मैं मागुरू गौरव